कहानिया सुनाती हैं और उसके बाद में आपकी मदर की घर की कामों में चोटे-चोटे कामों में हेल्प करती हैं लाइक कटिंग कर दिया, वेजिटेपल का चॉपिंग कर दिया तो इस तरीके से दादी मां भी हमारी बहुत मदद करती हैं या उनकी कुछ help करनी चाहिए, ओके, next grandfather, grandfather also help in a normal households, sometimes he buys vegetable for the market, अब जो दादा जी होते हैं, आपके grandfather होते हैं, वो भी छोटे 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 घरों के काम में आपकी help करते हैं, like जैसे आपने बोला मुझे घुमाला हो, cycle पे घुमाला हो, तो वो आपको लेके जाते हैं, या फिर कभी-कभी सबजियां भी लेकर आते हैं, बजार से आपने बोला, दादा हमें ये खाना है, या हमें वो खाना है, fruits, vegetables, कभी-कभी, आपके grandfather भी लेके आते हैं, next आपका है, etiquettes, etiquettes मतलब होता है, शिष्टा चार, manners, जो आपको सिखाए जाते हैं, बड़ो की respect करना, ये, ये सब होते हैं, शिष्टा चार, आपकी तमीज, आपके manners, उसमें क्या लिखाए पढ़ेंगे, we should respect our elders, we should obey them, अब जैसे मैंने आपको बताया, हमें बड़ो की इसमें बड़ो की तो आपके अच्छे के लिए समझा रहे हैं, और उनका आदर करना चाहिए, उनकी बातों को मानना चाहिए, वो हमारे भले के लिए बोलते हैं, we should touch their feet every morning, when we wake up, अब हमें उनके क्या, जब हम सुबह उठते हैं, तो आप अपने parents या आपके जो घर में बड करना चाहिए, उनके पैर चुने चाहिए, या उनको विश्च करना चाहिए, कि good morning mommy, good morning daddy, good morning dadu, तो ये आपके एक manners में आता है, आपके etiquettes में आता है, we should greet our relatives when they visit our home, अब जो हमारे घर में जो महमान आते हैं, relatives आते हैं, या कोई भी आते हैं, तो हमें उनको नमस्ते, या फिर उनको अच्छे से मिलना चाहिए, ताकि हमारे उसमें etiquettes अच्छे दिखें, अगर आपके manners अच्छे दिखेंगे, तो आपकी तारीफ होगी, आपकी family की तारीफ होगी, okay, next आपका fun fair, अब family में कैसे हम मजे करते हैं, बोलते हैं, हम मजे करते हैं, हमारे परिवार बहुत festivals, auspicious day and other occasion together, अब जब जो family होती है, वो सभी त्योहार और जो आपका शुब काम वेगारा या फिर कोई त्योहार अफसर वेगारा होता है, उसको एक साथ celebrate करती है, अब लाइक दिवाली है, आप लोग सब दिये जलाते हैं, एक साथ काम करते हैं, एक साथ पटा के फोड़त हैं, या फिर आपके घर का कोई मुहरत हो, या आपके घर का कोई family function हो, आप एक साथ बनाते हैं, तो ये एक family के